नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का इस वीडियो में। अगर आप महिला हैं और आप बेरोजगार हैं तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया चांस है, क्योंकि उत्तर प्रदेश सरकार ने UP BC सखी नामक एक यहाँ पर वैकेंसी जारी की है, जो कि काफ़ी समय से अब यूपी में चल भी रही है और काफ़ी सारी महिलाएँ इसको कर भी रही हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप कैसे Apply करेंगे, चूँकि यहाँ पर तीन हज़ार से भी ज़्यादा जगह निकली हुई हैं। तो Apply करने का तरीका आपको यहाँ पर बताया जाएगा। Apply करने के साथ साथ आपकी उम्र कहाँ से कहाँ तक होनी चाहिए तो आप Apply कर सकते हैं। साथ में शैक्षिक योग्यता क्या होनी चाहिए, इन सब बातों पर हम पूरी चर्चा करने वाले हैं और यहाँ पर कंप्लीट जानकारी आपको देंगे। साथ में अगर आप नए हैं, वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रखिए ताकि जब भी कोई नई जानकारी आए तो उसकी अपडेट सबसे पहले आपको मिल जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो साथियों, Apply करने के पहले कुछ बातें हैं वो आपको जान लेना चाहिए, जैसे कि बीसी सखी है क्या और इसमें होगा क्या। तो यहाँ पर जो कुल पद हैं तीन हज़ार आठ सौ आठ कुल पद निकाले गए हैं, जो कि यहाँ पर वेबसाइट आप देख सकते हैं, इस पर जाके जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, Apply कैसे होगा, तो Apply करने का जो तरीका है वो ऐप के थ्रू ही किया जाएगा। और इसमें होगा क्या, तो जैसे कि आपको पता है बीसी सखी, तो बीसी का मतलब होता है Banking करस्पॉन्डेंस रिक्रूटमेंट। ठीक है, तो यानी कि जो आपके ग्राम सभा में जो भी समूह चल रहा होगा, ठीक है, तो उन समूह के लिए काफ़ी सारी महिलाएं जो हैं वो बैंक जाती हैं लेन देन करने के लिए। तो सरकार अब क्या करना चाह रही है कि अब आपके प्रत्येक ग्राम सभा में एक बीसी सखी अलर्ट करेगी। इसका काम ये होगा कि जो भी Banking सेवाएं हैं वो आपको गांव-गांव ही मिल जाएगी। तो ये हो गया इसका बेसिक मतलब। ठीक है, अब यहाँ पर हम चलिए यहाँ पर देखते हैं कि कहाँ पर कैसी वैकेंसी है और Apply कैसे करेंगे, उस पर भी हम बात कर लेते हैं। तो Apply करने के लिए सिंपली आपको गूगल प्ले स्टोर पर आ जाना है और आप सभी के पास मोबाइल होगा ही, तो आपको सिंपली ये टाइप कर लेना है। आप इसका लोगो वगैरह देख सकते हैं। अब जैसे ही आप ये टाइप करेंगे तो सिंपली आपको इसे ओपन कर लेना है। तो चलिए हम इसे ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस सामने नज़र आने लगता है और आपके सामने यहाँ पर कुछ ऐसी चीज़ें मिलती हैं। तो यहाँ पर जितनी भी चीज़ें हैं उसको आपको ध्यानपूर्वक पढ़ लेनी है। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं कि वांछित बीसी सखी अभ्यर्थी सिर्फ उन्हीं ग्राम पंचायतों के लिए आवेदन कर सकती है जहाँ से बीसी सखी का कोई भी आवेदन शेष नहीं है। यानी कि अगर बीसी सखी आपकी ग्राम सभा में नहीं है तो आप आवेदन कर सकते हैं। बीसी सखी के आधार कार्ड का दर्ज पता उनके आवेदन का सत्यापन होगा, जो कि रिक्त ग्राम सभा में की रहने वाली है अथवा नहीं है। मोबाइल ऐप के माध्यम से आवेदन करने का अंतिम तिथि जो है वो पाँच मतलब पंद्रह जून को रखा गया है। चूँकि ये पुराना है, अभी अपडेटेड नहीं किया गया है, तो चूँकि ये ऐप अपडेट हो जाएगा तो इसमें नया डेट आ जाएगा। ठीक है, और कोई दिक्कत होती है तो यहाँ पर इनका मोबाइल नंबर दिया है। ठीक है, इस नंबर पे कॉल करके आप इसकी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं।
अब चलिए फ्रेंड्स, हम यहाँ पर बताते हैं कि आपके एरिया में जगह खाली है कि नहीं है, उसकी जांच कर लेते हैं। तो सिंपली आपको करना क्या है कि आप जिस भी डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं, ठीक है, स्पेशली उत्तर प्रदेश से, तो उसको आपको यहाँ पर डालना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अपने डिस्ट्रिक्ट को डालता हूँ और यहाँ पर ब्लॉक का नाम डाल देता हूँ, ठीक है। तो ब्लॉक का नाम डाल दिया मैंने। देन उसके बाद रिक्त पद देखते हैं, तो यहाँ पर, ठीक है, इतने यहाँ पर ग्राम पंचायत खाली हैं जहाँ पर आप भर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर टिक करते हैं और यहाँ पर क्या करना है, ये सारी चीज़ें आप करके देख लेंगे। तो इस तरह से आप पता करेंगे कि आपके जो ग्राम पंचायत में जगह खाली है अथवा नहीं खाली है। उसके बाद सिंपली आपको मोबाइल नंबर एंटर कर देना है, जो भी मोबाइल नंबर आपको लगाना है। और ध्यान है कि मोबाइल नंबर आपका आधार कार्ड से रिलेटेड होना चाहिए और बैंक में भी यही मोबाइल नंबर लगा होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें अपडेट करने के बाद आपको आगे प्रमोट कर दिया जाएगा। अच्छा, इसमें बात करते हैं कि डॉक्यूमेंट कौन-कौन से लगेंगे। तो फ्रेंड्स, डॉक्यूमेंट की बात करें हम तो इसमें सबसे पहले आपका ध्यान रखिएगा कि हाई स्कूल आपकी योग्यता होनी चाहिए, कम से कम आप हाई स्कूल पास होनी चाहिए। हाई स्कूल पास होने के साथ साथ आपको ध्यान रखना है कि आपका आधार कार्ड, ठीक है, बैंक खाता ओपन होना चाहिए और सबसे बड़ी बात कि आप समूह में जुड़ी होनी चाहिए। अगर आप समूह में नहीं जुड़ी हैं तो आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको। साथ में आपको कम से कम दो फ़ोटो आपको रख लेने हैं, ठीक है। आपके पास एक एंड्रॉयड फ़ोन होना चाहिए, ये भी आपको ध्यान रखना है। और इसमें आवेदन करते समय ध्यान रखिएगा कि जैसे जो भी पढ़ा लिखा व्यक्ति होगा उसी के साथ रहेंगे तब आप अप्लाई करेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा, क्योंकि जब आवेदन करेंगे तो यहाँ पर पचास नंबर का आपका टेस्ट भी होगा, जो कि मैथमेटिक्स, रीजनिंग, ठीक है, और हिंदी अंग्रेजी से रिलेटेड होने वाले हैं। तो अगर आप पढ़े लिखे नहीं हैं तो आवेदन तो कतई नहीं कर पाएंगे, ये बात आपको ध्यान रख लेना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हो गई, हाई स्कूल की योग्यता हो गई आपकी, ठीक है, आधार कार्ड वगैरह ये सारी डिटेल्स आपके पास होनी चाहिए। और सबसे बड़ी बात कि आपके पास मोबाइल होना चाहिए, समूह में आप जुड़ी होनी चाहिए। तो जैसे ही फ्रेंड्स आवेदन आप कर देंगे तो आवेदन करने के साथ आपको होता क्या है कि आपको भेज दिया जाएगा ट्रेनिंग के लिए, ठीक है। तो आपका जो मोबाइल नंबर होगा उस पर फ़ोन आएगा या फिर मैसेज आएगा और ऐप पर भी जानकारी दे दी जाएगी कि आप जो है यहाँ पर सेलेक्ट कर ली गई हैं। और ध्यान रखिएगा कि एक ग्राम सभा से सिर्फ एक ही लोग आवेदन कर सकते हैं। अच्छा, ऐसी कंडीशन में जैसे मान लेते हैं कि एक ग्राम सभा से दो लोगों ने या तीन लोगों ने आवेदन कर दिया तो उसमें क्या होगा, तो वहाँ पर भी आपको ध्यान रखना है कि जो इसका टेस्ट होगा उस टेस्ट के आधार पर सिलेक्शन किया जाएगा, यानी कि जो भी बेस्ट करेगा इस टेस्ट में वही सेलेक्ट किया जाएगा। और सेलेक्ट होने के बाद आपकी सात से आठ दिन की ट्रेनिंग हो जाती है और ट्रेनिंग होने के बाद आपको वहाँ पर सारी चीज़ें सिखाएंगी, देन आप बीसी सखी हो जाएंगी और आपको आईडी पासवर्ड मिल जाता है। आई होप फ्रेंड्स इस वीडियो के माध्यम से आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी कि बीसी सखी है क्या, कैसे आवेदन करेंगे। तो दोस्त अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को अपने अन्य दोस्तों तक भी शेयर जरूर करिएगा और साथ में वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। Thanks for watching.